हेलो फ्रेंड्स तो स्वागत है आपका हमारे आज के इस रेसिपी वीडियो पे। और आज हम आपको बिल्कुल ऐसी ही मसालेदार अंडा keema की रेसिपी बनाकर दिखाने वाले हैं। अंडा keema बनाने के लिए हम एक नॉन स्टिक कढ़ाई पर एक बड़े चम्मच सरसों तेल को डालेंगे और इसे गर्म कर लेंगे। तेल के गर्म होने पर गैस के फ्लेम को हमें मीडियम करना है और इस पर हम डाल रहे हैं 5 पीस टूटे हुए अंडे। इन अंडों को हम चम्मच से मिक्स करते हुए इसे हम डेढ़ से दो मिनट तक पकाएंगे। अंडों को हमें दो मिनट से अधिक नहीं पकाना है क्योंकि इस रेसिपी को जिस तरीके से हम आज बनाना चाह रहे हैं उसके लिए बहुत ही ज़रूरी है कि अंडों को हमें थोड़ा सा नरम ही रखना है। इसे हम ज़्यादा देर तक फ्राई नहीं कर सकते हैं। तो देख सकते हैं कुछ देर के बाद हमने इन अंडों को पूरे डेढ़ मिनट तक फ्राई कर लिया है और गैस के फ्लेम को बंद करके अब इसे हम इस कढ़ाई में से निकाल करके अलग रख लेंगे। अंडों को निकाल कर कढ़ाई पर हम ले रहे हैं तीन बड़े चम्मच सरसों का तेल और इस तेल को डालकर इसे हम गरम करेंगे। तेल के गरम होने पर इसमें हम एक चुटकी हींग डालेंगे और इसके साथ दो पीस बारीक कटे हुए प्याज। प्याज को हमें मीडियम आंच पर चम्मच से चलाते हुए चार से पाँच मिनट के लिए फ्राई करना है। कुछ देर के बाद अब हमारे प्याज बिल्कुल अच्छी तरह से फ्राई हो चुके हैं। तो अब हम एक बार के लिए गैस के फ्लेम को कम करके इस पर डालेंगे एक छोटी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर और लगभग एक बड़े चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। इस रेसिपी को बनाने से पहले अदरक लहसुन के पेस्ट को हमने तैयार करके रख लिया था। अब इन दोनों चीज़ों को हम मीडियम आंच पर प्याज के साथ पकाएंगे। अदरक लहसुन और प्याज को मिक्स करते हुए इसे हमें चार से पाँच मिनट तक अच्छी तरह से पका लेना है। चार पाँच मिनट के बाद हमारे अदरक लहसुन के पेस्ट जो हैं आप देख सकते हैं बिल्कुल अच्छे से पक चुके हैं। तो अब हम इसके साथ में ऐड करेंगे एक छोटी चम्मच जीरा पाउडर, डेढ़ छोटी चम्मच डालेंगे इसके साथ में धनिया पाउडर, एक छोटी चम्मच काली मिर्च पाउडर, थोड़ी सी मात्रा में लाल मिर्च डालेंगे। अगर आपको कम तीखा खाना है तो लाल मिर्च को आप स्किप करें। एक छोटी चम्मच हल्दी डालेंगे इसके साथ और एक छोटी चम्मच या अपने स्वाद अनुसार नमक। अब इन मसालों को हमें बस एक से डेढ़ मिनट के लिए हल्के हल्के चम्मच से चलाते हुए बिल्कुल लो फ्लेम पर मिक्स करना है। इन मसालों को अगर हम तेज़ आंच पर या हाई फ्लेम पर मिक्स करते हैं तो ये मसाले जो हैं अभी तुरंत ही जल जाएंगे, इसलिए हल्के आंच पर इसे बस हल्का सा मिला लेना है और फिर इसके साथ में हम कटे हुए टमाटर को ऐड करेंगे। अब हम इन मसालों को टमाटर के साथ में कम से कम चार से पाँच मिनट तक मीडियम आंच पर पकाएंगे।
कुछ देर मसालों को हमने पका लिया है और अब आप देख सकते हैं टमाटर बिल्कुल अच्छी तरह से पक कर हमारे मसालों के साथ में मिक्स हो चुकी है। अब हम फिर से गैस के फ्लेम को एक बार के लिए कम कर लेंगे और इस पर फ्राई किए हुए अंडों को ऐड करेंगे। अंडों को हमने शुरुआत में ही थोड़ा सा ही पकाया था ताकि ये अभी जो है मसालों के साथ अच्छी तरह से मिक्स हो सके। अभी भी हमारे अंडे जो हैं थोड़े से कम पके हुए हैं, नरम हैं अभी तक ये। और अब हम इसे फ्राई करेंगे मसालों के साथ में। मसालों के साथ अंडों को हमें 4 से 5 मिनट तक लो टू मीडियम फ्लेम पर चम्मच से मिक्स करते हुए पका लेना है। 4-5 मिनट के बाद अब आप देख सकते हैं फ्राई किए हुए अंडे जो हैं मसालों के साथ में अच्छी तरह से पक कर मिक्स हो चुके हैं। तो अब इसके साथ में हम बस आधा गिलास पानी को ऐड करेंगे। थोड़ी सी मात्रा में इसके साथ में गरम मसाला पाउडर डालेंगे और इसे हम मीडियम आंच पर मिक्स कर लेंगे। पानी को अच्छी तरह से मिक्स करके अब इसे हम कवर करेंगे और कम से कम 3 से 4 मिनट तक लो टू मीडियम फ्लेम पर पकाएंगे। 4-5 मिनट के बाद अब इसके कवर को ओपन करेंगे और चम्मच से 1-2 बार मिक्स कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, अब आप देख सकते हैं हमारी स्वादिष्ट अंडा कीमा की रेसिपी बनकर तैयार हो चुकी है। अगर ये रेसिपी आपको अच्छी लगी हो तो आप इसे लाइक करें और हमारे चैनल पर अगर आप नए हैं तो प्लीज़ आप इसे सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।